दोस्तों, काफी दिनों बाद फिर से हाजिर हूं आप लोगों के लिए गेमिंग न्यूज का एक और वीडियो लेकर। मुझे पता है कि मैं काफी दिनों से कोई वीडियो नहीं बना पा रहा हूं क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पा रहा था। आप महावीर जयंती की वजह से आप लोगों को पता है कि ये जैन रिलीजन का बहुत बड़ा पर्व है जो वर्ल्ड वाइड मनाया जाता है। नरेंद्र मोदी जी ने भी इसकी बधाई दी सभी देशवासियों को। तो सबसे पहले तो आप सभी को भी मैं बधाई देना चाहूंगा, पर्व कोई भी हो, किसी भी रिलीजन का हो, पर हम सबको प्यार से मनाना चाहिए। और महावीर भगवान हमेशा संदेश देते हैं कि लड़ाई झगड़े में कोई कुछ नहीं रखा, हमेशा जियो और जीने दो। तो चलिए अब ज्ञान की बातें बहुत हो गई, मैं सबसे पहले गेमिंग न्यूज़ पर आता हूं। तो कुछ इंटरेस्टिंग गेमिंग न्यूज़ है जिसके लिए मैं काफी ज्यादा एक्साइटेड हूं यार। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि Tomb Raider की नई गेम आ रही है, आप लोगों को पता ही होगा, और अनरियल इंजन 5 पर उसे डेवलप किया जा रहा है। और ये गेम की जो रिलीज डेट है, मेन बात तो ये, चलो ये आ तो रही है पर आएगी कब तक? तो देखिए मेरी प्रिडिक्शन ये कहती है कि ये गेम आपको नेक्स्ट ईयर खेलने को मिलेगी फर्स्ट क्वार्टर में। जी हाँ, आप Tomb Raider की हिस्ट्री उठाकर देख लें, 2018 में सितंबर में आई थी शायद वो गेम, जो shadow of the Tomb Raider थी। तो आप पूरे पांच साल लगाएंगे वो इस गेम को बनाने में, क्योंकि जब भी किसी नए जनरेशन पर कोई गेम बनती है तो उसमें तीन साल से ज्यादा टाइम लगता है गेम को बनने में। तो लेकिन इस बार आपको ई थ्री का तो शायद प्लान डिले हो गया है, ई थ्री तो नहीं हो रहा है, लेकिन शायद आपको इस बार ट्रेलर या टीजर वगैरह कुछ दिखा देंगे इसी साल के अंदर, जब भी इनका कोई भी इवेंट वगैरह होगा। इसके अलावा सबसे ज्यादा मेरे पास जो सवाल आया था वो GOW Ragnarok को लेकर आया था, भाई उसकी क्या है, स्टेट ऑफ प्ले होगा कि नहीं होगा। तो भाई अप्रैल मंथ में होना तो था, लेकिन अभी तक तो कोई कंफर्मेशन नहीं आई है कब होगा। लेकिन अप्रैल में हो या मई में, तो मुझे लगता है कि वो जो इवेंट होगा आपके स्टेट ऑफ प्ले का, वो पूरी तरह से बेस्ड होगा GOW Ragnarok पे। तो रैग्नारोक गेम आपको डेफिनेटली खेलने को मिलेगी, इसी साल मिलेगी। नेक्स्ट ईयर का मुझे नहीं लगता कि उनका कोई प्लान है, क्योंकि सोनी के पास कोई और बड़ा टाइटल इस साल है भी नहीं लॉन्च करने के लिए। नेक्स्ट ईयर उसे स्पाइडरमैन भी लॉन्च करनी है, और इसके अलावा वुल्वरिन, एक्समैन वुल्वरिन आ रही है, और भी एक दो टाइटल शायद उनके पाइपलाइन में है। इसके अलावा हम बात करेंगे Prince of Persia के बारे में। तो Prince of Persia आएगी कि नहीं आएगी, जो इंडियन कंपनी बना रही है, मतलब यूबीसॉफ्ट में जो पुणे में स्टूडियो है वही बना रहे हैं, तो क्या रोल है, मतलब क्या कर रहे हैं वो एक्चुअल में मुझे भी समझ नहीं आ रहा है, और बहुत ज्यादा डिले कर दिया उन्होंने। लेकिन अब प्लानिंग ये की जा रही है कि उस गेम को वो आप मतलब विदाउट पूरी तरह से पॉलिशिंग के बिना लॉन्च नहीं करेंगे, क्योंकि साइबर पंक का हाल सभी लोगों ने देखा ही है कि साइबर पंक कितनी बड़ी डिजास्टर साबित हुई और बहुत ज्यादा लॉस रहा। साइबर पंक से रिलेटेड भी एक न्यूज आपको पहले दे दूं कि इसका भी एक्सपेंशन पास आपको खेलने को मिलेगा 2023 में। तो कंपनी ने कंफर्म कर दिया है कि इसका एक्सपेंशन पास आएगा, यानी कि डीएलसी वगैरह, तो उसके अंदर आगे की स्टोरी होगी, क्या होगा ये मुझे नहीं पता है, लेकिन आपको मिल सकता है, कोई खेलना चाहे तो खेल सकता है। ठीक है दोस्तों, अब मैं बात कर रहा था Prince of Persia की। तो Prince of Persia जो गेम है, यूबीसॉफ्ट का जब भी कोई इवेंट होगा उसके अंदर मुझे लगता है कि वो रिलीज डेट इसकी कंफर्म कर देंगे, और इस गेम को भी इसी साल तक लॉन्च हो जाना चाहिए, चाहे वो लास्ट में हो। अभी थोड़े से मतलब आप कह सकते हैं छह महीने अभी बचे हैं, मतलब पूरा साल अभी एक तरह से बचा ही है, चार महीने गए हैं इस साल के, तो आठ महीने आप थोड़ा सा वेट करो, इसी साल कुछ ना कुछ इसकी न्यूज़ निकल कर आएगी। और इसका हाल वैसा नहीं होगा जैसे Prince of Persia रिडेम्पशन का हुआ था, आ, उसकी वीडियो अनलिस्टेड करके रखी हुई थी और दस साल बाद उसे लॉन्च किया गया। आप लोगों ने देखा ही होगा वो गेम प्ले, मुझे तो अच्छा लगा था, पर पता नहीं उस गेम को क्यों उन्होंने ऐसा कर दिया। बाकी इस गेम को पोस्टपोन किस वजह से किया जा रहा है वो रीजन मैं आपको बता सकता हूँ, इसके ग्राफिक्स को लेकर। और बहुत सारे गेम में बग्स भी हैं ऐसे जो अभी तक कंपनी फिक्स नहीं कर पाई है। और वैसे भी आपको पता है यार, कहना नहीं चाहिए, पर हम इंडियंस तो पहले ही बदनाम है हर काम को लेट करने में, तो पुणे स्टूडियो में एक गेम बन रही है तो आप इसी से आइडिया लगा सकते हो कि यहाँ पर कितनी तेजी से काम हो रहा होगा भाई। इसके अलावा दोस्तों अब कुछ और न्यूज़ भी है, जरा सा मैं दिमाग लगा लेता हूँ और कौन कौन सी न्यूज़ है। मैंने अभी सारी न्यूज़ नोट करके रखी हुई थी। हाँ दोस्तों, एक तो आप एक्सबॉक्स गेम पास की लिस्ट देख लो। एक्सबॉक्स में क्रिकेट 22 है, एक ऐसा टाइटल जो आप खेलना चाहेंगे, पसंद आएगा आपको, तो उसे आप जाकर क्लेम कर लो। मतलब क्लेम वैसे नहीं परमानेंटली, लेकिन आप उसे जाकर खेल सकते हो, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें और अदर गेम्स के बारे में, तो अभी फिफ्थ मई को एक गेम आ रही है, ये भी एक चाइनीज टाइटल है, जापानीज टाइटल है शायद, गोस्ट ऑफ सुशीमा वाला फील आएगा आपको। गेम का नाम थोड़ा ऐसा है कि मुझे याद नहीं रहता है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, तो मैं इस गेम की लाइव स्ट्रीमिंग पक्का करूंगा। इसके अलावा स्नाइपर इलाइट 5 की जो डिस्क है वो भी गोल्ड हो चुकी है। गोल्ड डिस्क उसे कहते हैं, वैसे काफी लोगों को पता ही होगा, अब मैं भी आप लोगों को जानकारी दे दूं कि गोल्ड डिस्क उसे कहा जाता है जब गेम के जो बग्स होते हैं, जो पोस्ट प्रोडक्शन वर्क भी होता है, सारा कंप्लीट हो जाता है, मतलब अब गेम में कुछ नहीं बचा, आप सिर्फ आप लोगों को डिलीवर करने के। तो वो गेम पर डिलीवर हो चुकी है और कुछ बड़े यूट्यूबर्स को जैसे रेड ब्रेड वगैरह है, इन लोगों को शायद वो गेम मिलने वाली है, मिल चुकी है, और वो उसका गेम प्ले वगैरह भी तैयार कर रहे होंगे। जैसी गेम लॉन्च होगी ट्वेंटी फिफ्थ मई है शायद उसकी रिलीज डेट, तो वो उसे अपलोड कर देंगे। इसके अलावा दोस्तों मैं आपको एक न्यूज़ ये भी दे रहा हूँ कि Max Payne one and two उसका भी रिमास्टर्ड वर्जन आपको बहुत जल्द खेलने को मिलेगा। बहुत जल्द तो नहीं, यानी कि मतलब अगले साल ही मिलेगा, लेकिन ये गेम डेफिनेटली रॉक स्टार ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया है कि भाई ये डेवलपमेंट में है और मिलके बना रहे हैं रेमेडी और रॉक स्टार शायद दोनों मिलके ही काम कर रहे हैं इस पर। और Max Payne one and two आपको डेफिनेटली खेलने को मिलेगी और बहुत मजा आएगा। इससे हम ये भी उम्मीद लगा सकते हैं कि जो Maxpayne 4 को खेलना चाहते हैं तो शायद अब आपको Maxpayne 4 भी खेलने को मिल जाएगा, ठीक है ना दोस्तों। तो उसके लिए आपको लंबा वेट करना पड़ेगा, लेकिन एक उम्मीद की जा सकती है। जब भी कंपनी किसी पुराने टाइटल को रिमास्टर्ड करी है, यानी कि वो दोबारा से चाहती है कि उसकी फैन फॉलोइंग दोबारा से जिंदा हो जाए, तो इस वजह से तो एक रीजन ये माना जा सकता है, लेकिन अभी इसके बारे में श्योरिटी नहीं है। वन एंड टू तो आपको डेफिनेटली मिलेगी। बाकी रेड डेड रिडेम्पशन 1 जो गेम है उसका भी बताया तो ये जा रहा था कि उस पर भी काम चल रहा है, अब वो गेम उसके बाद ही आएगी शायद, पहले Max Payne 1 and 2 आएगी, फिर रेड डेड रिडेम्पशन 1 आएगा, ठीक है दोस्तों। बाकी जी टी सिक्स पर एक टीम अलग से काम कर ही रही है, उसकी 2023 तक आपको ऑफिशियली रिलीज डेट वगैरह या ट्रेलर तो देखने को मिल ही जाएगा। अब बात करते हैं हम अपने लास्ट न्यूज़ की। तो लास्ट न्यूज़ में मैं न्यूज़ नहीं दूंगा कोई आप लोगों को, बस ये एक सरप्राइज है आप लोगों के लिए कि मैंने, आप देख ही रही हैं जब से मैं काफ़ी ज़्यादा काम में बिजी हो गया हूँ तो नए नए प्रोडक्ट्स वगैरह परचेस कर रहा हूँ। अभी मैंने आ, मशीन ली थी, नेस लिया था, जिसके अंदर 32 टेराबाइट में फ़िलहाल यूज़ कर रहा हूँ, उसे हम अप टू 1 लाख टेराबाइट तक उसे वो सपोर्ट करेगा, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा 100 टीबी तक, सॉरी 100 टेराबाइट तक, 1 लाख जीबी तक, 1 लाख जीबी तक सपोर्ट करेगा, ठीक है। मैं इसमें थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता हूँ हर बार। इसके अलावा दोस्तों आ, आपने एप्पल का मेरा पीसी देखा ही है। अब उसके साथ साथ मैंने उसके लिए एक मॉनिटर भी लिया है जो एक गेमिंग मॉनिटर है और बहुत ही चीप एंड बेस्ट प्राइस में लिया है, क्योंकि मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था कि मैं बहुत हाई एंड कोई मॉनिटर ऐसा लूँ जो मेरे थोड़े से बजट को भी ख़राब कर दे, क्योंकि पहले ऑलरेडी मैं बहुत पैसा इन्वेस्ट कर चुका हूँ। इसके अलावा मुझे एक चीज़ और लेनी थी, वो आप गैस करो वो क्या हो सकती है, कमेंट में बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। है मेरी लाइन से रिलेटेड, तो वो क्या हो सकता है मैं आपसे जानना चाहूँगा। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको ये गेमिंग न्यूज़ अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट करके बता दो यार, क्योंकि मुझे टाइम मिलता नहीं है ज़्यादा एडिट वगैरह करने का, तो जैसे भी हो गई है तो फिलहाल आप काम चला लेना। और मैं बहुत जल्दी मिलूंगा आप लोगों से लाइव स्ट्रीमिंग में, बस थोड़ा सा समय और दीजिए। धन्यवाद।